गुड़ बाय औन दो हजार अठारा फिल्मों से ज्याधा सुर्खियों में रहा पाँच जोडियों का फ्यार डो ने का बूला नहींपर दिये सबूत साल दो हजारा अठारा में बॉलिवट के गलियारों में कई जोडियों की दिल तूटे तो कई के जुडे कई जोडियों एक साथ देर रात स्पॉर्ट हुई तो किसी ने आँखों ही आँखों में प्यार की सारी कहानी कह दी कई जोडियों ने तलाक के बाद अपना नया दिल बर धूंड़ा तो कई ने अवार्ड फंक्शन में आकर अफेयर की खबरों को और जोड़ दिया तो चलिए आज आज आपको साल 2018 के उन सेलिब्रिटीज के बारे में बताते हैं जिनके अफेयर ने साल 2018 हमें खूब सुर्खियां बटोरी रनबीर कपूर आलिया भट रनबीर कपूर और आलिया भट के अफेयर की खबर साल 2018 हमें सबसे ज्यादा चर्चा का विशेग रही को कबूल नहीं किया है कई मौकों पर दोनों बातों बातों में अपने रिष्टे के बारे में इशारा जरूर कर चुके हैं लेकिन खुले आम स्विकार नहीं किया है कहा जा रहा है कि दोनों परिवार को रिष्टा मंजूर है और साल 2019 में शादी भी कर सकते हैं मलाइका कपूर्ट पर भी दीवानगी दिखाई दे रही है। इन दोनों के अपेर की खबरें साल 2018 हमें खूब चर्चा में रही। देर रात दोनों को अकसर डिनर डेट पर देखा जाता है। ऐसी खबरें भी आ रही हैं कि दोनों साल 2019 में शादी कर सकते हैं। वहीं यह भी कहा जा र रहा है कि मलाइका को कपूर खांदान ने स्विकार भी कर लिया है अर्बाज खान जौर्जिया अर्बाज खान ने भी गरल अप्रेंड जौर्जिया की वजह से साल 2018 हमें खूब चर्चा में रहे कहा जा रहा है कि यह दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और जल्द ही या अगले साल कोर्ट मैरेज करेंगे रिपोर्ट के मुताबिक उनके रिष्टे को खांदान ने भी अनुमती दी दी है पिछले दिनों अर्पिता खान के घर पर हुए गणेश महोत्सव हो या शिल्पा की प्री दिवाली पार्टी दोनों साथ नजर आये थे फरहान अख्तर शीबानी डांडीकर बॉलिवुड एक्टर फरहान अख्तर इन दिनों एक ट्रेस शीबानी डांडीकर से अटेयर को लेकर सुर्खियों में है इस बात को और हावा उस वक्प और मिली जब फरहान शीबानी एक साथ दीपिका पदुकोन और रनवीर से इनके रिसेप्शन में नजर आए फरहान और शीबानी ने अपने रिष्टे को स्वीकार तो नहीं किया है लेकिन शीबानी का एक बयान जरूर आया था शीबानी से जब पूछा गया कि पबलिक का नजरिया आपकी जिंदगी को कितना प्रभावित करता है इस पर शीबानी डांडी करने का दैशिय हव्यक्ति पर निर्भर करता है आप कैसे लेते हैं कुछ लोग हैं जो इससे बहुत प्रभावित होते हैं और कुछ परवाही नहीं करते